प्रदानमंत्री श्री नरेंद्र मुदीजी की तेह दिन से इच्छा थी के इस देश में जब तक GRIM उदे नहीं होगा तब तक भारत उदे नहीं हो सकता है और जब तक हम ग्राम गाउं में वो सुविदाई नहीं पहुंचाते हैं जो शेहरों में उप्रब्द हैं तब तक बलायन होता लएगा लोग गाउं छोड़के शेहरों की तरफ जाएंगे शेहर भी ठीक तरीके से शेहरों की भी सवरतना नहीं हो पाएगी और उसी प्रकार से गाउं में रहने वाले लोगों का उतार नहीं होगा बच्चों को अच्छे शिक्षा अच्छे स्वास सिवाएं बुजर्गों को नहीं मिलेगी तो एक उनकी तहे दिल की इच्छा है कि ग जोड़ों रुपए उपर से लाके दे पाऊंगा ऐसा कल्पना नहीं है इस योजना की कल्पना यह है कि जो बहुत सारी सरकारी योजना होती है केंद्रे सरकार की इन सब योजनाओं को केंद्रित करके इस इलाके में सब योजनाई ठीक से सुचारू डंग से आपके इलाके में लगे ये कल्पना से सांसर्ट आदर्श गाम योजना की काम शुरू किया गया है अभी अभी श्री आंबादास ची पडोले ने यहां पे मुझे अर्ज किया कि अड़गाओं को भी मैं सांसर्ट आदर्श गाम योजना में लो मैं समझता हूँ बडोले जी आपको अर्ज करने के ज़रत नहीं है यह आपका अधिकार है और आप अधिकार से कहिए कि इसको भी जोड़ना चाहिए और यह मैं घोश्ता करता हूँ कि अब चार नहीं पाचो गाओ का क्लस्टर हम आगे दिमलब करें